चजर जिले के गाउं सिकंदरपुर में अपनी भांजियों की साधी में रेवाडी से पहुंचे मामा ने एक करोड ग्यार लाख रुपे कैस का भाद भरा इतना ही नहीं पंदरा तोला सोना और आदा किलो चांदी भी दी गाउं सिकंदरपुर में सद्गुरुदाज की बेटी सिवानी और सीतल की साधी थी उनकी साधी पानिपत के गाउं बापौली में हुई है भाद में बेटियों के मामा रेवाडी के गाउं मुंदनवासी असोक और देवी सिंग रावत भात लेकर पहुँचे मामा ने जब भाद की रसम में पान पान सो के नोटों की गड़िया निकालना सुरू किया तो वहां मौजूद लोग दंग रह गए और प्रकास ने अपनी दौरों भांजियों की साधी में पूरे एक करोड ग्यारा लाक एक सो एक्यान रुपे कैस और सोना चांदी सगुन क तोर पर दिया है सिवानी और सीतल के चाचा सुन्दर ने बताया कि बेटियों के मामा वैसे तो जमिदार है लेकिन खांदानी रही से उन्होंने अपनी बहन की साधी भी धूमधाम से कर रहे हैं आपको बता दें कि पिछले साल नॉवंबर 2023 में रेवाडी जले के गाउं आ करोड़ों रुपे के गहने भी दिये थे ऐसे ही अब मामा ने अपनी भांजी की साधी में हिंदी रुतिरुआज के तहट भरे जाने वाले भात में मिसाल पेश की है उनकी चर्चा आसपास ही नहीं बलकी देश भर में हो रही है अपनी वहन के घर भाईयों ने नोटों की गड़ियों का धेर लगा दिया उसने एक करोड एक लाग ग्यारह हजार रुपे का कैस में भात भरा है और करोड रुपे के गहने भी दिये हैं इस भात में दिये गए कैस का वीडियो अब हर जगे वाइरल हो रहा है